साजिश करने वाले रात दिन लगे हुए हैं। किस तरीके से चिराग पासवान जी को बदनाम किया जाए, किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी से संबंध को खराब किया जाए, युवा का जवाब एक युवा ही दे सकता है। आपने कहीं सुना कि चिराग पासवान जी ने कहा कि वो कुढ़नी में प्रचार नहीं करेंगे? आदरणीय जायसवाल जी को ऐसे बयान नहीं देने चाहिए। आप जानते हैं कि चिराग पासवान जी में भारतीय जनता पार्टी अपना भविष्य देख रही है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का कोई भी कार्यकर्ता ऐसे बयान को स्वीकार नहीं कर सकता है। आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी अनफिट हैं। लगातार भारतीय जनता पार्टी और चिराग पासवान जी में एक अटूट बॉन्डिंग हो रही है और बिहार के विकास के प्रति जो इनका नजरिया है उससे देश भर के युवा इत्तेफाक रखते हैं। बिहार का नेतृत्व चिराग पासवान जी माननीय प्रधानमंत्री के मंत्रिमंडल में करें, ये बहुत लोग को पच नहीं रहा है। तो अब दबाव है, क्योंकि मंत्रिमंडल में है ना आप, कुर्सी बचानी है तो प्रचार में जाना पड़ेगा, बहाना नहीं चलेगा। अगर आपका स्वास्थ्य लगातार खराब रहता है तो स्वास्थ्य के ही आधार पे तो आप अनफिट हैं उस मंत्रिमंडल में रहने के लिए।
शोले फिल्म का एक डायलॉग बहुत प्रसिद्ध है कि तेरा क्या होगा कालिया। बिहार की राजनीति में वर्तमान में यह डायलॉग लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान पर फिट बैठता हुआ दिख रहा है। चूँकि अभी एनडीए में वापसी भी नहीं हुई है कि BJP के साथ उनके रिश्ते जो है वो खराब होने शुरू हो गए हैं। BJP के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल का एक बयान कि BJP पैंतीस सीटों पर चुनाव लड़ेगी तो बचे पाँच सीट, तो क्या चिराग पासवान उनके चाचा पाँच सीटों में जो गठबंधन की स्वरूप होगी, इन तमाम चीज़ों को लेकर बातचीत करेंगे। मेरे साथ पार्टी के पूर्व प्रदेश प्रवक्ता, आज हम लोजपा समर्थक के तौर पर बात करेंगे आपसे, चंदन सिंह। क्या लगता है ये जो डायलॉग हमने शुरू में दिया वो आज के संदर्भ में चिराग पासवान पर फिट बैठता है आपको दिख रहा है?
<laughs> नहीं बिरजू जी, ये तो फिल्म का डायलॉग है।
हाँ, हाँ,
चिराग पासवान जी देखिए युवा नेता हैं और लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं।
हाँ, हाँ,
वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी को उपचुनाव में समर्थन दिया है, आधिकारिक रूप से इसकी घोषणा अभी बाकी है।
हम्म,
श्री संजय जायसवाल जी ने जो बयान दिया, मैं उसको जरूरी बयान नहीं मानता।
हम्म,
ये गैर जरूरी बयान दिया उन्होंने, जिसकी जरूरत वर्तमान में नहीं थी। जब एक तरफ महागठबंधन में सात दल हों बिरजू जी, जो भारतीय जनता पार्टी को हर चुनाव में धूल चटाना चाहती हो, जिसके नेतृत्व और बड़े चेहरा माननीय मुख्यमंत्री हों, उस स्थिति में आपके द्वारा दिया गया बयान यह गैर जरूरी है और यह स्वीकार भी नहीं है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का कोई भी कार्यकर्ता ऐसे बयान को स्वीकार नहीं कर सकता है। लेकिन एक बड़ी लड़ाई लड़नी है बिरजू जी, ये बिहार की अस्मिता की सवाल है। तो जहां जब बिहार को विकास के पथ पे ले जाना है तो छोटे छोटे बयानों से ध्यान आपको हटाना पड़ेगा। तो एनडीए का कुनबा मजबूत हो रहा है। लगातार भारतीय जनता पार्टी और चिराग पासवान जी में एक अटूट बॉन्डिंग हो रही है। और इस देखिए, इस बॉन्डिंग के पीछे बहुत सारे वजह है। स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का माननीय प्रधानमंत्री जी के कैबिनेट में काम करना, स्वर्गीय रामविलास पासवान जी जब वेंटिलेटर पर थे तो माननीय प्रधानमंत्री जी श्री चिराग पासवान जी को फोन करके उनका हाल समाचार जाना करते थे और डॉक्टरों से बात करके बताया भी करते थे कि डॉक्टर ने आज ये अपडेट दिया है। तो चिराग पासवान जी में बॉन्डिंग और माननीय प्रधानमंत्री जी में बॉन्डिंग दोनों में बहुत गहरा संबंध है। और श्री चिराग पासवान जी का जो बात है वह देश के गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी के साथ हो रही है, प्रदेश स्तर पे तो हो भी नहीं रही है।
लेकिन एक सवाल है कि अमित शाह से बात हो रही है, आला कमान से बात हो रही है, यहाँ पे जो प्रदेश के नेता हैं वो एक दूसरे पर बयानबाजी कर रहे हैं, तो आपको नहीं लगता है कि सरकार जो गठबंधन के सेहत है उस पर बहुत असर पड़ेगा, इसका नेगेटिव असर पड़ेगा?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं मानता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय जायसवाल जी को ऐसे बयान नहीं देने चाहिए और बयान देने से देखिए संबंध में कटुता आती है। आप जानते हैं कि चिराग पासवान जी में भारतीय जनता पार्टी अपना भविष्य देख रही है। मैं दावे से आपको कह सकता हूं, क्योंकि चिराग पासवान जी ने जो संघर्ष बिहार में किया है और बिहार के विकास के प्रति जो इनका नजरिया है, उससे देश भर के युवा इत्तेफाक रखते हैं। ऐसे बयान से मैं नहीं मानता हूं कि गठबंधन के सेहत पर कोई असर पड़ेगा। आने वाले समय में आप देखिएगा कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी और आदरणीय गृह मंत्री जी बहुत बड़ी जिम्मेवारी श्री चिराग पासवान जी को बिहार में देंगे।
मोकामा और गोपालगंज में जब चुनाव हुए, चुनाव प्रचार किए, रोड शो किए, कुढ़नी में दिख नहीं रहा है कि BJP चुनाव लड़ रही है तो चिराग पासवान का भी समर्थन है वहाँ पे, चिराग पासवान वहाँ पे प्रचार भी करेंगे, चूंकि चाचा जो कैंपेन कर रहे हैं, भतीजा कहीं दिख नहीं रहे हैं।
देखिए, दो उपचुनाव हुए बिरजू जी और इसमें राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के नेता कहीं दिखाई नहीं दिए,
हम्म,
तो अब दबाव है, चूंकि मंत्रिमंडल में है ना आप, कुर्सी बचानी है तो प्रचार में जाना पड़ेगा, बहाना नहीं चलेगा।
हम्म, हम्म,
अगर आपका स्वास्थ्य लगातार खराब रहता है तो स्वास्थ्य के ही आधार पे तो आप अनफिट हैं उस मंत्रिमंडल में रहने के लिए।
हम्म,
आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी अनफिट हैं
हम्म।
माननीय प्रधानमंत्री जी के कैबिनेट में बैठने के लिए।
चिराग जाएंगे कुढ़नी, चिराग का कार्यक्रम अभी तक तय नहीं हुआ है, लोजपा आर क्या कर रही है, लोच हाँ
चिराग देखिए दो हजार देखिए बिरजू जी 2010 में लोजपा जब चुनाव लड़ी थी तो महज डेढ़ हजार मतों से ही चुनाव हारी थी।
हम्म,
इसका सीधा संकेत यही है कि एक एक पंचायत और एक एक गांव में वहां पर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के समर्थक हैं और समर्पित सम, समर्थक हैं। जब राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कह दिया कि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी श्री केदार गुप्ता जी को विधानसभा पहुंचाना है, प्रदेश अध्यक्ष श्री राजू तिवारी जी ने कह दिया, तो वहां तो सारे कार्यकर्ता लगे हुए हैं। और कुढ़नी आपको शायद जानकारी नहीं है, श्री चिराग पासवान जी ऑलरेडी कुढ़नी का एक भ्रमण कर चुके हैं।
नहीं, कुढ़नी का भ्रमण कर चुके हैं, ठीक है, इस बात को स्वीकार किया जा सकता है, लेकिन एक तरफ गठबंधन में बयानबाजी हो रही है, दूसरी तरफ कह रहे हैं समर्थन दिए हैं, जो आपका मजबूत संगठन है, वहाँ भी तो एक मैसेज चला गया होगा कि भैया BJP के साथ रिश्ते अच्छे नहीं है, BJP कुछ इस तरीके से ले रही है, तो क्या लगता है वो संगठन समर्थन करेगी, चिराग पासवान प्रचार नहीं करेंगे, वहाँ नहीं जाएंगे, तो संगठन काम करेगी उनके लिए?
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा आपने कहीं सुना कि चिराग पासवान जी ने कहा कि वो कुढ़नी में प्रचार नहीं करेंगे? ये गलत अफवाह और साजिश के तहत बिरजू जी, मैं आपसे पुनः कहता हूं कि बहुत लोग को भारतीय जनता पार्टी और चिराग पासवान जी की जो बॉन्डिंग है वह खटक रही है, क्योंकि जो दो समीकरण है वह बड़े बड़े गठबंधन को मात दे देगा। यह मोकामा और गोपालगंज में साबित हो चुका है। किस तरीके से चिराग पासवान जी को बदनाम किया जाए, किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी से संबंध को खराब किया जाए, यह साजिश करने वाले रात दिन लगे हुए हैं। और बहुत लोग तो नहीं चाहते हैं कि चिराग पासवान माननीय प्रधानमंत्री जी के मंत्रिमंडल में जाएं। बिहार का नेतृत्व चिराग पासवान जी माननीय प्रधानमंत्री के मंत्रिमंडल में करें, ये बहुत लोग को पच नहीं रहा है। तो ऐसे साजिश करने वाले लगातार बिहार की राजनीति में हैं। देखिए, जब एक तरफ गठबंधन के साथ दल हैं जिसके युवा चेहरा तेजस्वी प्रसाद यादव हैं, तो भारतीय जनता पार्टी को कहीं ना कहीं श्री चिराग पासवान जी को उसके ऑपोजिट में लाना ही पड़ेगा। युवा का जवाब एक युवा ही दे सकता है। जब बिहार फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट की बात होगी तो श्री चिराग पासवान जी ही नेतृत्व करेंगे और पूरी भारतीय जनता पार्टी इनके पीठ पे खड़ी रहेगी।
तो चलिए, एनडीए में वापसी से पहले चिराग पासवान उनकी पार्टी के रिश्ते जो है BJP के साथ बहुत अच्छे दिख नहीं रहे, लेकिन चंदन सिंह जो लोजपा के नेता भी रहे हैं, पूर्व समर्थक, पूर्व प्रवक्ता प्रदेश के, उनका मानना है कि ऐसी कोई बात नहीं है, चिराग पासवान के साथ गठबंधन होगी, किन मुद्दों पे होगी, क्या समीकरण होंगे, कितने सीटों पे होगी, ये तमाम बातें जो है BJP के जो आला कमान है वो तय करेंगे, ना कि बिहार लेवल के नेता प्रदेश अध्यक्ष तय करेंगे। इसलिए इस तरीके की बातों से लोजपा और उनके समर्थक जो है कोई ताल्लुक नहीं रखती है। कुढ़नी में चिराग प्रचार करेंगे, ये बात लगातार यह कह रहे हैं, लेकिन देखना होगा कि कुढ़नी में चिराग पासवान प्रचार करते हैं या नहीं करते हैं। तमाम बातें उसी पर डिपेंड करती हैं कि चिराग का फैसला क्या होता है कुढ़नी में। इस खबर में इतना ही, देखते रहें टॉप। नमस्कार।